नमस्कार भारत होम्योपैति के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सोराइसिस और सोराइसिस के टाइप्स के बारे में अगर आप एक psoriasis patient हैं तो आपको psoriasis के types पता होना बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाता है क्योंकि जब तक आप अपनी बीमारी को खुद diagnose नहीं कर पाएंगे तब तक आप उससे जल्दी recover नहीं हो सकते तो इसलिए आपको अपनी बीमारी के बारे में अच्छे से पता होना बहुत जरूरी हो जाता है तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं psoriasis क्या होता है psoriasis एक autoimmune disorder है जिसमें आपका immunity system hyperactive होकर आपकी skin cells को damage पहुचाता है जिसका result यह होता है आपका skin cell turnover time कम हो जाता है एक healthy इंसान में skin cell turnover time 28-45 दिन होता है लेकिन जब आप psoriasis के patient बन जाते हैं तो यह skin cell turnover time घट कर 10-15 दिन भी हो सकता है 15-20 दिन भी हो सकता है जिसका result क्या होता है जो भी dead skin cells होते हैं वो आपकी skin के उपर आकर store होने लग जाते हैं उनमें हलकी सी inflammation आपको दिखती है और उसमें आपको खुजली महसूस होती है यही psoriasis होता है अब इसके types की बात कर लेते हैं तो मैं इस video में 9 types of psoriasis आपको बताने वाला हूँ cover करने वाला हूँ तो सबसे पहले type की बात करते हैं जिसको बोलते हैं plug psoriasis और इसको doctor एक और नाम से जानते हैं जिसे बोलते हैं vulgaris psoriasis यह psoriasis लगभग 70-80% लोगों में commonly देखा जाता है जो भी psoriasis के patient होते हैं उनमें जो psoriasis होता है वो plaque psoriasis ही होता है यानि इसकी पहचान क्या से करी जा सकते हैं इसके पहचान होते है कि आपके skin पर आपको लाल धब्बे, पिंकिश धब्बे और silvery skin की borderline होती है उन पर और इनमें बहुत जादा dryness होती है और आपको itching की problem होती है यह आपके elbows में, knees में इनके शुरुआत यहां से होती है और आपके शरीर में कहीं भी हो सकते हैं अब number two type की बात करते हैं तो यह बहुत common है scalp psoriasis, यह भी एक plaque psoriasis की तरह ही होता है आपके scalp पर जब psoriasis होता है तो इसको scalp psoriasis बोते हैं आपके सर के इस हिस्से में या आपके बालों के बीच में कई बार patients इसको dermatitis समझ लेते हैं, कई patient इसको dendruff समझ लेते हैं और नजर अंदाज कर देते हैं लेकिन यह भी एक autoimmune disorder है, इसको आपको नजर अंदाज नहीं करना है, डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करना है, हो सकता है आपको scalp psoriasis हो, तो एक बार डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करें number third psoriasis होता है, nail psoriasis, यानि आपके नखूनों में, आपके पैर के नाखूनों में, आपके हाथ के नाखूनों में, जो भी psoriasis होता है, उसको nail psoriasis कहते हैं, यह कैसे होता है, आपके नाखून बिलकुल आपके skin से हट सकते हैं, आपके नाखून बिलकुल dry हो सकते हैं, उ पाल्मो प्लांटर सोराइसिस, पाल्मो प्लांटर सोराइसिस के नाम से ही आप आइडिया लगा सकते हैं, आपके पाल्म पे जब भी सोराइसिस के पैचिस आपको दिखाई देते हैं, इस पैचिस में क्या होता है कि आपके हाथों में दरारे आ सकती हैं, बहुत ज़्यादा महसूस हो सकती है, कट सा सकती है और ब्लीडिंग भी हो सकती है और साथ ही साथ आपकी soul of the feet यानि आपके पैर के निचले हिस्से में आप स्क्रीन पर देख सकते हैं आपके पैर के इस निचले हिस्से में जैसे कि यह आपका पैर है तो इसके जो नीचे का हिस्सा है आपके पैर का उसमें आपको ये देखने को मिल सकते हैं और इसमें आप देखेंगे कि आपको चलने में बहुत दिक्कते हो सकती हैं आपको हाथ से काम करने में दिक्कत हो सकती है अगर आपके हाथ में Palmot planter psoriasis इसमें भी आपको medical treatment की बहुत जादा requirement होती है इसके बाद जो psoriasis का type आता है वो होता है guttate psoriasis guttate psoriasis के अंदर जो problem देखी जाती है वो commonly बच्चों में या युवाओं में देखने को मिलती है ये aged लोगों में कम देखा जाता है और इसके अंदर पेशेंट को एकदम से गटेट सुराइसिस नहीं होता या तो उन्हें कोई bacterial infection की वज़े से fever हुआ होता है या किसी infection की वज़े से उनकी body में ये गटेट सुराइसिस की problem बनती है अब आप इसको पहचान कैसे सकते हैं तो tiny droplets होती हैं, लाल-लाल धब्बे होते हैं, छोटे-छोटे धब्बे होते हैं आपके skin पे, आपके face के नीचे से पूरे शरीर में कहीं भी हो सकते हैं ये आपके हाथों पे कम देखने को मिलते हैं इसके बाद आता है आपका pustular psoriasis इसके नाम से भी आप idea लगा सकते हैं यानि pus contain करने वाले psoriasis ये आपके plaque psoriasis से थोड़े से different होते हैं जैसे कि मैंने आपको वीडियो के शुरुआत में बताया था plaque psoriasis के बारे में आपको red patches दिखते हैं pinkish patches दिखते हैं उनके side में आपको white lining या silver color की lining दिखती है लेकिन pus वाले psoriasis में क्या होता है आपके pus भरे हुए जो छोटे-छोटे pimples से होते हैं वो white होते हैं और उनके side में आपको red lining देखने को मिलती है आप screen पर देख सकते हैं आप screen के through easily समझ सकते हैं कि pus psoriasis किस तरीके से दिखता है और इस तरीके से आपको समझ आ गया होगा कि pus psoriasis क्या होता है ये भी आपके हातों में और soul of the feet पैरों के निचले हिस्से में होता है जादा दर्द और इस scenario में भी हमें देखने को मिलता है आपके joints में बहुत ज़्यादा दर्द होता है जब ये आपकी उंगलियों पर होता है और जब आपके हातों में pustular psoriasis होता है तो आपको काम करने में बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ता है इसके साथ ही pustular psoriasis एकदम रैंडमली आपको नहीं होता है इसका एक बहुत बड़ा कारण होता है जब आप excessive amount में किसी भी तरह के steroids का intake कर रहे होते हैं चाहे आप उसको औरली कर रहे हैं या ट्रॉपिकली कर रहे हैं या आप खा रहे हैं या फिर आप क्रीम की तरीके से किसी भी तरीके steroids का इस्तमाल कर रहे हैं काफी लंबे समय से और एकदम से अचानक से आप उसको बंद कर देते हैं तो इसके result में आपको postular psoriasis और erythodermic psoriasis होने के chances होते हैं तो इसलिए doctors आपको ये सलहा देते हैं कि आप steroids कभी भी खाते हैं एक बार doctor से सलहा जरूर लें और बिना doctor की सलहा के उनका intake करना consumption करना बिल्कुल बंद ना करें क्योंकि इसके वजह से आपकी body पर adverse effect आपको देखने को मिल सकता है और इसके बाद आता है psoriasis का एक ऐसा type जो बहुत ही खतरनाक है यानि erythodermic psoriasis इस psoriasis के अंदर किसी भी इंसान की 90% body पूरी psoriasis से cover हो जाती है यानि जो plague psoriasis है आप इसको इस तरीके से समझे आपकी पूरी body पर psoriasis हो जाता है image में आप देख सकते हैं किस तरीके से होता है और इस समय patient को बहुत ज़्यादा खुजली महसूस होती है बहुत ज़्यादा irritation महसूस होती है कई बार fever आ जाता है बहुत ज़्यादा थकान बनी होती है और ऐसे में patient का self confidence बिल्कुल down हो जाता है stress बहुत ज़्यादा हो जाता है और ये एक ऐसी condition है जिसमें आपको medical condition तुरंत ही doctor के पास जाना होता है क्योंकि अगर आप इसको बिना doctor की सलागे ठीक करने की सोचेंगे तो ऐसा पिल्कुल भी possible नहीं है patient बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते है अगर हम बात करें psoriasis के सबसे खदरनाग type की तो उसमें erythodermic psoriasis ही आता है इसके बाद आता है inverse psoriasis जैसा कि इसका नाम है inverse psoriasis इसके अंदर क्या होता है आपकी body के जो भी folds होते है आपकी armpits होगी बगल होगी आपका pelvic area हो गया आपकी private body part के आस पास का हिस्सा हो गया आपकी elbows के पीछे का हिस्सा हो गया जो भी चीज fold हो रही है जहां sweating होती है वहाँ आपको psoriasis देखने को मिलता है लाल लाल ढबे आपको देखने को मिलेंगी जिनमें आपको बहुत ज़्यादा itching की problem होती है burning sensation इतनी महसूस नहीं होती है लेकिन ये भी दीरे दीरे बढ़ सकते है क्योंकि इसमें sweating एक बहुत बड़ा trigger point होता है psoriasis को बढ़ाने का और ये folds में जब होता है तो इसकी वज़े से sweating भी बहुत ज़्यादा होती है तो ऐसे में patient को बहुत ज़्यादा secure रहना पड़ता है डॉक्टर की सलहा लेते रहना पड़ता है दवाईयां लेते रहना पड़ता है टाइम पर और अपनी care खुद भी बहुत करनी पड़ती है अब last type है psoraitic arthritis psoraitic arthritis जैसा कि आपको पता है arthritis यानि जोड़ू से समद्दित समझेया अब psoraitic arthritis में क्या होता है जब आपका psoraitis untreated रहता है काफी लंबे समय तक 5-10 साल के बीच में अगर आपने अपने psoraitis को ठीक नहीं करवाया या सही medical treatment नहीं ले रहे आप manage नहीं कर पारे उसको तो इसका result क्या होता है suppose अगर आपकी इन उंग्लियों पर आपको psoraitis है और ये 5-10 साल तक बना हुआ है तो इसकी वजह से आपके इन joints में भी आपको दर्द महसूस होने लग सकता है इन में भी inflammation आ सकती है इनके joints में भी दिक्कते बन सकती है और इसी को psoraitic arthritis बोलते हैं यानि जब आपके joints पर psoraitis के patches बनने लगते हैं और उन में दर्द बहुत महसूस होता है आपके joints में बहुत ज़दा stiffness आ जाती है आप काम नहीं कर पाते हैं तो इसी को psoraitic arthritis बोलते हैं अब इस वीडियो में मैंने आपको बताए है 9 types of psoraitis और अगर आप इन में से किसी भी तरह की psoraitis को face कर रहे हैं तो तुरंथ ही डॉक्टर से consult करें और medical treatment शुरू करवाएं और कुछ बातों का खास ख्याल रखें कि आपको stress नहीं लेना है क्योंकि आप stress जितना लेंगे उतना ही आपका psoraitis और ज़्यादा aggravate होगा आपको ये गलती नहीं करनी है तो आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही मुझे उमीद है ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी अगर आप psoraitis के किसी भी type का treatment लेना चाहते हैं तो आप screen पर दिये गए number पर call कर हमारी team से consult कर सकते हैं और उन्हें अपनी समस्या के बारे में बता सकते हैं तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही साथ ही आप call करने के साथ साथ आप हमारी screen पर दियेगे number पर WhatsApp भी कर सकते हैं अपने psoraitis की photo और doctor से consult कर सकते हैं हमारी doctor की team खुद ही आपको contact करेगी तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार